नमस्कार दोस्तों, मैंने वादा किया था कि जब किसान आंदोलन का पूरा भांडा फूट जाएगा, जैसे शाहिन बाग का पूटा था, तो मैं आप लोगों से इस बारे में बात करूँ, क्योंकि इन पिछले 10-12 दिनों में जिस तरह की emotional mental lynching, online lynching मैंने फेस की है, rape death threats मैंने तो ये मेरा हक बनता है, कि मैं इस देश ते कुछ सवाल करूँ, अब जो प्रदान मंतरी जी ने किसी आशेंका की कोई गुंजाईश ही नहीं छोडी है, तो ये बात तो जाहिर है कि ये politically motivated था, ये पुरान दोलन, और कहीं न कहीं इसमें आतंकियों ने भी हिस्सा लेना जाते हैं, उनको पुरा देश है, अउना चल परतेश से, महराष्टर से, दिल्ली से, हिमाचल साब उनका है, तो उनको छोटा सा टुकडा नहीं चाहिए, वो देश प्रेमी है लेकिन मैं उन से पूछना चाती हूं देशवासियों से, मुझे आतंकियों से शिकायत नहीं है मुझे जो इस देश को तोड़ना चाते हैं, मैं उनकी भावनाय मैं समझती हूं, लेकिन जो मासूम लोग है, वो कैसे इन लोगों को अपने आपको उंगलियों पे नचाने देते हैं, हर आय दिन, अब जैसे शाहिन भाग में दादी जी वो पढ़ नहीं सकती, कुछ नहीं लेकिन फिर भी अपनी नागरित्ता बचाने के लिए अंदूलन कर रही हैं, एक पंजाब में दादी मुझे तिक गंदी भदी गालियां दे रही हैं, अपनी जमीन बचाने के कोशिश कर रही है, सरकार से, क्या हो रहा है इस देश में, दोस्तों हम लोग अपने आपको इत इतनी चीजें उनको क्लारिफाय करने हैं, पर यह लोग दलजीत दोशान हो गया, प्रेंकर छोप्रा जैसे लोग हो गया, इनसे कोई की इंटेंश, यह किस तरह की नीती कर रहे हैं, अगर मैं देश कहीत में बात करते हूं, तो मुझे कहते हैं कि मैं राज नीती कर रही हू इनसे भी तो पुछे ना यह कौन सी नीती कर रहे हैं, जैंट